सो Hello Everyone, कैसे हो आप लोग? Welcome to Priyanshu vlogs. Thank you so much जिन लोगों ने मुझे सपोर्ट किया। और मैं सबसे पहले माफ़ी मांगना चाहता हूँ सभी व्यूअर से, क्योंकि मैं एक से एक से दो हफ्ते, शायद एक हफ्ते हो गए मुझे वीडियो अपलोड किए हुए, मैंने वीडियो नहीं अपलोड की। उसका मैं रीज़न बता देता हूँ, क्योंकि मैं आई स्टूडेंट एप्लीकेशन पे काम कर रहा हूँ तो बहुत ही ज़्यादा लेट हो चुका है। लेकिन मार्च के मिड तक मैं आपको डेफिनेटली डेट बता दूंगा कि कब आई स्टूडेंट एप्लीकेशन लॉन्च होने वाली है। तो उससे आप लोगों को बेनिफिट होगा बहुत ज़्यादा। अकोमोडेशन, पार्ट टाइम जॉब। तो अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना, और आई स्टूडेंट के एप्लीकेशन के इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर लेना, ठीक है। तो उसमें इंफॉर्मेशनल वीडियो आती रहती है, ठीक है। तो I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होली होने वाली है उन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए जिन जिनको Canada आना है, प्लस उन्हें PR लेनी है। तो मैं अपना PR का प्लान बताने जा रहा हूँ, मेरा क्या PR का प्लान है। और अब तो गवर्नमेंट ने बहुत ही ज़्यादा ईजी कर दिया है permanent residency के लिए। 27,000 प्लस इनविटेशन चली गई थी, आपको पता ही, तेरह फरवरी को I guess. तो इनविटेशन जाने का मतलब ये होता है आईटी आती है, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट सबमिशन होता है, फिर उसके बाद आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है और आप PR हो जाते हो, ठीक है। तो आज का जो सिनारियो है मैं आपको बता देता हूँ, अभी का जो सिनारियो है, बहुत सारे आप लोगों में से स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस लगा रहे हैं, जो वेल एंड गुड है, क्योंकि आपने direct post graduation work permit file करना है अपनी स्टडी पूरी करने के बाद, तो आप यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन वर्क परमिट पे आओगे। तो होता क्या है, नॉक बी लेवल की जॉब थोड़ी सी मुश्किल है। तो सबसे पहले मैं अपने बारे में बात कर लेता हूँ, मैंने क्या करना है। सबसे पहले मैंने अभी अभी अपनी वेस्ट फाइल करनी है। वेस्ट फाइल करने की मैं वीडियो बनाऊंगा कि कैसे वेस्ट फाइल की जाती है। तो वेस्ट होती है कि वैल्यूएशन, जब आपने इंडिया से डिग्री की होती है मास्टर्स या ग्रेजुएशन, तो उसके पॉइंट्स आपको क्लेम करने के लिए आपको उसको कैनेडियन डिग्री में कन्वर्ट कराना पड़ता है। तो कैनेडियन डिग्री में अगर आप कन्वर्ट कराओगे, उसको कन्वर्ट करवाने के लिए आपको वेस्ट इवैल्यूएशन करवानी होती है। तो मैं उसकी वीडियो जल्दी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। सेकंड, मैंने आइल्स का एग्ज़ाम देना है, तो मैं आइल्स का एग्ज़ाम तीन चार महीने बाद ही दूंगा, क्योंकि मेरा अभी एक्सपीरियंस भी नहीं शुरू हुआ है और नॉक बी जॉब मैंने ढूंढनी है। तो नॉक बी जॉब मिलने के बाद मेरा जो वीज़ा है वो एक्सपायर होने वाला है 2023 दिसंबर के मंथ में, तो अभी मेरे पास थोड़ा सा ज़्यादा टाइम है। तो नाउ राइट now बहुत सारे लोग कह रहे हैं भाई आप सिक्योरिटी की जॉब क्यों कर रहे हो, आप फील्ड जॉब क्यों नहीं कर रहे। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, सिक्योरिटी की जॉब इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अभी ऑप्शंस नहीं है, ठीक है। तो वो भी मेरे लिए बेटर है, क्योंकि मैं उस वो करते करते साथ में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी कर लेता हूँ। मैं बुक्स भी पढ़ रहा हूँ और अपनी रीडिंग स्किल्स बढ़ा रहा हूँ और अपनी सर्टिफिकेशन जितनी ज़्यादा मिल सके उतनी करने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे गूगल एडवर्टीजमेंट की सर्टिफिकेशन होगी, ठीक है, फेसबुक एड्स कैसे चलाते हैं, ताकि मैं अपना रिज्यूमे का जो पोर्टफोलियो मैं बढ़िया बना सकूँ। और मेरी वेबसाइट आप देख सकते हो www.priyanshuvlogs.com, उसमें मैंने student गाइड और इन्वेस्टमेंट गाइड डाली हुई है और रेफरेंस भी डाले हुए हैं। तो अगर आपको कोई भी मुश्किल आती है वहाँ से पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो और उसका वीडियो ट्यूटोरियल भी कर सकते हो। वो मैं अपने रिज्यूमे में ऐड करूँगा जो काफ़ी ही अच्छा लगेगा और लोग मुझे एक्सेप्ट करेंगे डेफिनेटली जब मैं रिज्यूमे में ऐड करूँगा। अभी मैंने फ़िलहाल अप्लाई नहीं किया है क्योंकि मेरा जो फोकस है अभी मेरा है कि जितना भी लोन है वो सारा उतारूँ, ठीक है। लोन उतारने के बाद थोड़ा सर से बर्डन हट जाता है, आपको भी पता है, ठीक है। तो तभी बंदा अपने सपने पूरे करने के सोचता है जब पहले जो भी है पैसे लिए हो वो सारे चुका दे, ठीक है। सेकंड चीज़ ये है कि जब लोन चुका दूंगा उसके बाद सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये होता है कि आपने कार क्यों नहीं ली। मैंने कार इसलिए बाय नहीं की क्योंकि मुझे अभी कोई बेनिफिट नहीं है कार बाई करने का, क्योंकि मेरा जो काम है वो आधे घंटे के रास्ते में है। तो फिर मैं यही सजेस्ट करूंगा उन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को कि अगर आपका काम आधे घंटे के रास्ते पर, don't spend too much money on car, otherwise आपका जो हज़ार डॉलर है वो पर मंथ खर्चा तो जाएगा जाएगा अगर आप ईएमआई पे बाई कर रहे हो। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप सिक्स थाउजेंड डॉलर्स की कार लेना, अगर लेना है तो कैश पे लेना और वो उसकी थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कराना। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस क्या होती है कि जब आपकी गाड़ी ठुकती है, फॉर एग्जांपल आपका एक्सीडेंट हो गया और सामने वाली गाड़ी मर्सिडीज़ है और आपकी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स वाली कार है, अगर उसका ज़्यादा नुकसान होता है आपकी जेब से पैसे नहीं जाएंगे क्योंकि आपने थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कराई है, जो इंश्योरेंस कंपनी है वो पे करेगी। थर्ड पार्टी में आपकी कार का जो नुकसान हुआ है उसमें उसका रिपेयर नहीं होगा, लेकिन सामने वाली कार का जो नुकसान है वो रिपेयर हो जाएगा पूरा। तो ये रही कार की बात, ठीक है। तो मैं था, मैंने वेस करानी है, वेस के बाद आइल्स का एग्ज़ाम दूंगा, आइल्स का एग्ज़ाम के बाद मैंने कहा टीआरवी भी फाइल कर दूंगा, जो टेम्परेरी रेजिडेंट वीज़ा उसकी वीडियो बनानी है, बहुत सारे बच्चों ने इंडिया जाना है। तो टेम्परेरी रेजिडेंट वीज़ा क्या होता है, जो स्टिकर लगा होता है, एक तो हमें वीज़ा आता है जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में होता है, दूसरा होता है टेम्परेरी रेजिडेंट वीज़ा। जो टेम्परेरी रेजिडेंट वीज़ा होता है वो पासपोर्ट के ऊपर लगा होता है, आप देख सकते हो उसको, डेफिनेटली आपको पता लग जाएगा, ठीक है। तो ये तीन स्टेप है। और गवर्नमेंट ने क्या कहते हैं दो हज़ार तेईस तक 1.2 मिलियन लोगों को पीआर देनी है। सबसे पहली बात ये जानना, ये बताना चाहता हूँ, जो फेडरल के पॉइंट्स है वो ड्रॉप नहीं होने वाले हैं। सबसे पहले Canada उन बच्चों पे ध्यान देगा जो अभी Canada के अंदर है, तो उन्होंने कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के अंडर उन्होंने फाइल जितनी भी इनविटेशन में पूल में फाइल थी सभी खींच ली है। और आपको नहीं पता कि इससे Canada ने 40 मिलियन का रेवेन्यू जनरेट किया हाउएवर, क्योंकि फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर्स लगते हैं एप्लीकेशन फाइल करने के, तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड को फिफ्टीन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लो तो वही फोर्टी मिलियन डॉलर्स हो गया। तो गवर्नमेंट ये डिसीज़न इसलिए ले रही है क्योंकि जो इकोनॉमिक क्राइसिस हुए हैं कोविड की वजह से, उसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है। तो उसको रिकवर करने के लिए गवर्नमेंट ने ये स्टेप्स लिए हैं कि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा टैक्स पे करते हैं, बहुत ज़्यादा काम करते हैं और सबसे ज़्यादा वैल्यू लाते हैं एज अ फीस और जीआईसी जो भी मनी होती है। For example billions of dollars का बिजनेस होता है, means billions of dollars हर ईयर इन्वेस्टमेंट होती है Canada के अंदर, सबसे बड़ी बाय इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और बाकी जो uh, दूसरे देशों से आते हैं, ठीक है। तो इसलिए उन पे फोकस किया जा रहा है। तो अभी तो सी आर एस को 75 गया है और आई होप इससे नीचे ड्रॉप होगा कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के अंदर, नॉट फेडरल। फेडरल होता है लाइक जो बाहर बैठे जिन्होंने Express Entry के अंदर फाइल लगाई हुई है, उनके पॉइंट शायद ड्रॉप नहीं होने वाले, क्योंकि Canada को अभी ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस पर भी ध्यान देना है और ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन पे अगर Canada ध्यान देगा तो इसका मतलब ये है जो Canada के अंदर लोग हैं उनको ही सबसे पहले उनकी वो प्रायोरिटी होगी। तो अभी मेरा एक साल का एक्सपीरियंस भी नहीं है नॉक बी का, जिसकी वजह से मैं फाइल नहीं कर पाऊंगा। लेकिन आप लोगों को क्या करना है, अगर आप एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट आ रहे हो, मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के थ्रू एक चीज़ बताना चाहता हूँ, क्लियर एंड कट, आप सब पीआर हो जाओगे, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। Just focus on your skills, skills और कैपेबिलिटीज़ पे काम करो, अपने जॉब मिल जाएगी, नॉक बी जॉब डेफिनेटली आपको मिल जाने वाली है अगर आप स्किल्स पे काम करोगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कैसे काम करना है, क्या करना है और इंटरव्यू देते हुए हमें क्या करना है, क्या क्या चीज़ों का ध्यान देना है। तो आई होप मैं उस पर ज़रूर सीरीज़ लाऊंगा, क्योंकि जब मुझे नॉक बी लेवल की जॉब मिल जाएगी मैं डेफिनेटली बताऊंगा। लेकिन समटाइम्स मैं सोचता हूँ क्योंकि मेरा जो बिजनेस आइडिया है वो मेरा फ्यूचर है, मैं बिजनेस करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जॉब के चंगल में नहीं फंसना चाहता। सबका अपना अपना प्राइवेट, अपने अपनी पर्सनल ओपिनियंस होते हैं, पर्सनल गोल्स होते हैं। तो मेरे गोल्स थोड़े से डिफरेंट है, मतलब इन्वेस्टमेंट और रीडिंग और बिजनेस आइडिया, ये सारे बिजनेस मॉडल पे काम करने के लिए। लेकिन पीआर, उसके लिए पीआर चाहिए ना, तो पीआर के लिए मुझे नॉक बी लेवल की जॉब करनी चाहिए। तो फिर एक साल का एक्सपीरियंस गेन करके डेफिनेटली मैं पीआर अपनी फाइल कर सकता हूँ। तो भगवान की कृपा से अगर सब सही रहा तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू जुलाई के मंथ में तक मुझे इनविटेशन आ जाएगी पीआर की, तब तक मैं शायद अपना एक्सपीरियंस गेन कर लूँगा एक साल का। तो आई होप ये सब बेटर रहेगा। तो बहुत सारे बच्चे अब direct post graduation work permit पे आ रहे हैं, तो फिर मैं आपको कहना चाहता हूँ ऑल द वेरी बेस्ट। और मैं यही बताना चाहता हूँ आप पोस्ट ग्रेजुएशन वर्क परमिट अपने आप फाइल कर सकते हो, मैंने वीडियो भी बनाई हुई है। तो ये सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, ये सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाने के लिए मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि डेफिनेटली आपके सामने सारी वीडियोस लेके आऊँ। और आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, क्योंकि मेरे हिसाब से मैंने अपना पर्सनल ओपिनियन शेयर किया है, तो आप डेफिनेटली लाइक कर दोगे और वीडियो को शेयर कर देना उन लोगों के साथ जिन्होंने Canada आना है, क्योंकि उन लोगों को ये इन्फॉर्मेशन का पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये मेरे पर्सनल गोल्स हैं, मैंने आपको अपने पर्सनल गोल्स बता दिए। और आई स्टूडेंट एप्लीकेशन जल्दी लॉन्च होने वाली है, आप उसकी टेंशन ना लो, क्योंकि बहुत ही मेहनत लगती है, एप्लीकेशन है ना, आपको भी पता है एप्लीकेशन में बग्स होते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाती है बाई चांस, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। I love you all, bye bye, take care.